सब्सक्राइब कीजिए सुपर शिवानी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस रेस्पी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए हलो दोस्तों मैं हूँ शिवानी आप देख रहे मेरा चैनल सुपर शिवानी आम में बनाने जारी हूँ बनाना बताओंगे लिंग कर देखा ऋन इस अधड़ भूसा चावल की बनाने के लिए नीड ले लिया है दो कब चावल को पर दो घंटे पहले भिगो कर रखा था, आप कोई भी राइस ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर बास्मती राइस लिया है, अधा कप लिया है ग्रेट नारियल, एक चोथाई चम्मच लिया है काली मिर्च का पाउडर, और हमने लिया है चार बड़े चम्मच ओयल, नी डोशा बनाने के लिए, सबसे पहले हम इस चावल का पानी अच्छे से निकाल देंगे, मैंने चावल का पानी अच्छे से निकाल दिया है, अब हम इसे ग्राइंडिंग जार में डाल कर ग्राइंड करेंगे, अब हम इसमें ग्रेट किया हूए नारियल डालेंगे, थोड़ा सा पानी आड करेंगे अब हम इसे ग्राइड करेंगे अब हम जार का ढखकन ओपन करेंगे और इसे चेक करेंगे अभी ये सही से नहीं पिसा है अब हम इसमें थोड़ा पानी और एड करेंगे अब हम इसे थोड़ी देर और ग्राइंड करेंगे आप देख सकते हैं हमारे चावल बिलकुन अच्छे से पिस चुके हैं अब हम इसे बड़े बावल में निकाल लेंगे क्योंकि हमें नीर डोशा बनाना है नीर का मतलब होता है पानी और पानी वाला डोशा बनाने के लिए हमें इसमें पानी एट करना पड़ेगा अब हम इसमें पानी मिलाएंगे अच्छे से मिला देंगे हमारा बैटर अब तयार हो गया है आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं यह बिलकुन पतला होता है अब हम इसमें नमक एट करेंगे काली मिश पाउडर एट करेंगे अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम डोशा बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हम गैस पर एक पैन चड़ा देंगे अब हम इसमें थोड़ा सा ओयल डालेंगे और इसे अच्छे से फैला देंगे अब हम बैटर को अच्छे से चला देंगे फिर इसे एक बाउल में निकाल लेंगे पैन हमारा गरम हो चुका है अब हम इस बैटर को पैन में डालेंगे और इसे अच्छे से फैला देंगे अब हम इसे थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे अब हम इसे चेक करेंगे हमारा नीर डोशा तयार हो गया है अब हम इसे निकाल लेंगे इसे इस तरीके की छनी में ही निकालेंगे नीर डोशे को हम इस छनी में निकालेंगे ताकि जो इसमें स्टीम है वो नीजे की योड से निकल जाए अब हम इसे कवर कर देंगे अब हम इसे चेक करेंगे नीर डोशे को हम एक ही साइट से ही पकाते हैं दोशा हमारा रेडी हो गया है इसी तरह से हम बाकी भी बना लेंगे हमारा नीर डोशा बनकर त्यार हो गया है आप इसे सांभर और चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और मेरे चैनल सुपर्शिवानी को सब्सक्राइब जरूर करें सब्सक्राइब कीजिए सुपर्शिवानी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस रेस्पी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए